नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए मैं यहाँ आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में बताने वाला हूँ जिसका नाम है Autofill. क्या बोलते हैं जिसे? Autofill. अब देखिए Autofill का मतलब होता क्या है, हम अगर कोई टेबल बना रहे हैं, कोई टेबल मतलब भाई हम कोई बच्चे मतलब जो स्टूडेंट है उनकी लिस्ट बना रहा है, तो लिस्ट 1 2 3 तो होगी नहीं, बहुत सारी हो सकती है, 50 हो सकती है, 100 हो सकती है, 1000 भी हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये जो 1 लिखें और 2 लिखें, तो 1, अब देखिए 1 और 2 को समझने से पहले, जो Autofill है उसको समझने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, इस सेल में आपको जो कर्सर आ रहा है वो 3 प्रकार से कर्सर आएगा। एक तो आपको प्लस दिख रहा है, देखिए एक जो प्लस दिख रहा है ये आपको दिख रहा है अंदर से खोखला है, मतलब खाली अंदर से, फिल नहीं है, आउटलाइन बस है। पर यहाँ जाओगे बॉर्डर पर तो आपको एक और पॉइंटर दिख रहा है जिसका नाम है, देखिए मूव। अब ये देखिए बॉर्डर पर आने के बाद ही दिख रहा है, जिसके चारों तरफ आपको एरो के निशान दिख रहा है, 4 एरो के निशान। और एक और आपको दिख रहा है, देखिए कॉर्नर पर ले जा रहा है तो एक प्लस का निशान दिख रहा है। तो आप समझ गए, इसको आप क्लिक करोगे तो ये क्लिक करके ड्रैग करोगे तो सेलेक्ट कर रहा है। ध्यान से देखिए, ये जो आउटलाइन वाला प्लस है इसको आप पकड़ोगे, मतलब माउस से लेफ्ट बटन से पकड़ोगे तो आप इसको क्या कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। पर यदि जो बॉर्डर पर आया है उसको अगर पकड़ोगे और खींचोगे कहीं तो आप ध्यान से देखिए ये जो 1 था वो कहाँ चला गया, यहाँ। इसका मतलब है कंटेंट को अगर मूव कराना है तो आपको किस, अ, एरो की ज़रूरत पड़ेगी, ये देखिए मूव की। ये देखिए मूव जो पॉइंटर है ये हो गया सिलेक्शन पॉइंटर, ये हो गया मूव पॉइंटर, और ये जो कॉर्नर में आ रहा है Autofill पॉइंटर है। तो हम 3 पॉइंटर के बारे में समझ लिए। अब तीसरा पॉइंटर हमको देखिए, 2 पॉइंटर तो समझ लिए, तीसरा पॉइंटर जो है हमारा सेलेक्ट करना बन गया आपसे, सिलेक्ट इस प्रकार कर दिए, कर दिए। अब सेलेक्ट करना बन गया है तो इस वाले पॉइंटर को समझते हैं। देखिए कॉर्नर पे आ रहा है, इस वाले पॉइंटर को पकड़कर हम खींचेंगे तो आप ध्यान से देखिए यहाँ पे 1 2 3 4 5 10 तक आ गया। कैसे आया? 1 और 2 हमने यहाँ पे दिए थे, 1 और 2 दिए, इसका मतलब गैप उसको पता चल गया ना, 1 और 2 के बीच में गैप कितना होगा, 1 का। तो दोनों को हमने सेलेक्ट करके क्या करे हैं, खींचे हैं, तो उसको समझ में आ गया कि दोनों के बीच में जो गैप है मुझे वही गैप आगे लेके आना है। इसी को बोलते हैं Autofill. अगर मान लो हम यहाँ पे नेम लिख देते हैं, जैसे हम लिख देते हैं, ये देखिए लिखें तो ये जो दोनों हैं, अच्छा एक को पकड़ के खींच के देखें, चलिए एक को पकड़ के खींच के देखते हैं क्या होता है। एक को पकड़ के खींच के देखें तो वही वही चीज़ें डुप्लीकेट हो चुकी है, हो गई। पर इस समस्या के समाधान के लिए हमको नंबर वाली चीज़ों में बता रहा हूँ मैं। ये देखिए जब हम पकड़ के खींच देते हैं तो Autofill ऑप्शन आता है, आ रहा है Autofill ऑप्शन आ रहा है नीचे, जिसमें कॉपी सेल यानी कि one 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 copy हो गया। फिल सीरीज़ का मतलब होता है 1 2 3 4 5 हो जाएगा। और अगर हम तीसरा ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फिल फॉर्मेटिंग ओनली, अब इसका मतलब क्या है, अगर इसमें हमने कोई फॉर्मेटिंग की है तो उस फॉर्मेटिंग बस को फिल करेगा कहाँ पे, ये नीचे। इसको हम देख लेंगे अभी, चलिए मैं बता ही देता हूँ।
जैसे मान लो हम यहाँ पे क्या करते हैं, टेक्स्ट कलर रेड कर देते हैं और यहाँ लिख देते हैं छिंदवाड़ा। क्या कर देते हैं, छिंदवाड़ा लिख देते हैं। आप ध्यान से देखिए, ये जो छिंदवाड़ा लिखे हमने, इसमें बस टेक्स्ट कलर करें तो अगर हम इसको पकड़ कर खींचते हैं यहाँ तक तो देखिए छिंदवाड़ा छिंदवाड़ा आ गया, आ गया ना। परंतु यदि हम यहाँ पर सिर्फ फॉर्मेटिंग ओनली करते हैं, देखिए तो आपको टेक्स्ट गायब हो चुका है, सिर्फ फॉर्मेटिंग आ गई। इसका मतलब आप जब भी कोई चीज़ टाइप करोगे, मान लो मैं यहाँ भोपाल टाइप कर देता हूँ, तो आपको उसी फॉर्मेटिंग में भोपाल मिलेगा, ठीक है, उसी फॉर्मेटिंग में जबलपुर मिलेगा। ये देखिए फॉर्मेटिंग चेंज हुई क्या? नहीं हुई। तो आप समझ सकते हैं जब मैं ऐसे खींचा और खींचने के बाद मैंने फॉर्मेटिंग ओनली करा तो फॉर्मेटिंग आपको दिख रही है, ठीक है। फिल विदाउट फॉर्मेटिंग, अब देखिए, अब यहाँ पे हमने लिखे हैं मान लो P G D C A. अब P G D C A का कलर हम कर देते हैं रेड और उसके अलावा हम इसको क्या करते हैं, ये खींचते हैं। तो देखिए यहाँ तो हमने रेड करे थे, सभी जगह रेड आ गया खींचने के पश्चात। Fill without formatting, fill without formatting का मतलब होता है यहाँ जो करे थे वो तो वहीं रह गया और सिर्फ उसका टेक्स्ट जो है बिना फॉर्मेटिंग के Autofill हो गया। तो ये autofill option. Flash fill क्या होता है, जब जो होता है मतलब जब सजेशन बॉक्स एक तरीके से हम जब P G D C type कर रहे हैं तो वो P G D C तो आ रहा है, परंतु ये ऑटोमेटिक हमको लिस्ट दिखाने का काम करता है। इसका विस्तार से ऑप्शन कहाँ देखेंगे हम, विस्तार से ऑप्शन यहाँ पे रिव्यू टैब में होता है, ठीक है। यहाँ पे रिव्यू डेटा टैब में, डेटा टैब में हम इसको विस्तार से जानेंगे, ठीक है। तो इसको अभी हम जो है जानते नहीं हैं। तो यहाँ आपको समझ में आया, देखिए यहाँ आपको समझ में आया होगा जी नंबर है, नंबर के लिए एक ऑप्शन और जुड़ जाता है जिसका नाम है क्या, फिल सीरीज़। फिल सीरीज़ करेंगे, देखिए क्रम से आ गया, फॉर्मेटिंग ओनली मैंने समझा दिया, फिल विदाउट फॉर्मेटिंग समझा, फ्लैश सेल हमने बाद में देखेंगे। तो Autofill आपको समझ में आया। Autofill क्या करता है, Autofill अगर टेक्स्ट लिखे हैं तो टेक्स्ट टेक्स्ट कॉपी कर देगा, नंबर लिखे तो नंबर को कॉपी कर देगा। पर इसके लिए हम इसको क्रम भी बता सकते हैं। जैसे मान लो टू लिखे और टू के बाद हमने फोर लिखे, तो ये जो टू का टेबल बनाना है तो दोनों को आपको सेलेक्ट करना होगा। दोनों को सेलेक्ट कर लिए, ये देखिए दोनों को सेलेक्ट करें तो यहाँ से आपका क्रम बन गया। ऐसे ही थ्री और सिक्स हम टाइप कर लेते हैं, दोनों को सेलेक्ट करें, दोनों को सेलेक्ट करने के लिए पॉइंटर दिख रहा है आउटलाइन वाला, ये देखिए आ गया। तो आप समझ गए होंगे जब भी हमको नंबर में कुछ चेंजेस करना है, कोई सीरीज़ लाना है, तो उसको पहले क्रम बताना पड़ेगा। ये चीज़ आप समझ गए। वन के लिए तो हमने बता दिए थे वन और टू, टू के लिए हमने बता दिए टू और फोर, तो टेबल बनाने के लिए बता दिए। ऐसे हम टू और टू में फाइव कर देते हैं तो दोनों के बीच में गैप कितने का, तीन का, तो अब वो तीन का गैप हर जगह मैनेज करेगा। देखिए फाइव के बाद एट आ गए, एट के बाद eleven, fourteen, seventeen, twenty, twenty three, twenty six, twenty nine, इस प्रकार। ऐसे हम जो गैप बताएंगे वही आएगा, पर यदि जो नाम टाइप करेंगे वही खींच कर लाना है तो वो आ सकता है। ऐसे ही हम रमेश रमेश को क्या कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, परंतु मान लो यदि हम दोनों को सेलेक्ट करते हैं और दोनों को पकड़ के खींचते हैं तो ये देखिए हमारे सामने रमेश सुरेश। अब दोनों के बीच में देखिए रमेश और सुरेश दोनों अल्टरनेट में थे, तो देखिए फिर से रमेश सुरेश, रमेश सुरेश, रमेश सुरेश। तो इस प्रकार हम जो है Autofill कर सकते हैं। ऐसे ही ये चार है, चारों को हम यहाँ पे Autofill कर सकते हैं। तो देखिए अल्टरनेट में आएंगे, छिंदवाड़ा भोपाल, छिंदवाड़ा जबलपुर, छिंदवाड़ा भोपाल, छिंदवाड़ा जबलपुर, फिर छिंदवाड़ा भोपाल, छिंदवाड़ा जबलपुर, इस प्रकार अल्टरनेट में आ जाएंगे। तो हमने देखिए यहाँ पे क्या देखें, Autofill. अब Autofill एक और चीज़ देख लेते हैं, जैसे जनवरी हमने टाइप करी जे ए एन, तो Autofill में एक और ऑप्शन कि भाई जनवरी को देखिए कुछ नहीं करेगा, जनवरी जनवरी कॉपी नहीं करा, उन्होंने क्या कर लिया, जनवरी फरवरी कर दिया। तो ये क्यों करा? तो ये इसलिए करा क्योंकि ये जनवरी के बाद फरवरी आता है, उसको पता है। कैसे? यहाँ नोटिफिकेशन बार में आपको देखिए डेट एंड टाइम दिख रहा है, डेट एंड टाइम में आपकी जो मंथ है वहाँ पर लिखी हुई है। ऐसे ही संडे होता है, संडे भी इसके पास है कि नहीं बताइए, है ना? बिल्कुल है। कैसे पता? यहाँ क्लिक करो, देखिए यहाँ संडे सैटरडे मंडे कुछ भी लिखा होगा, तो दिन का नाम उसके पास है ऑलरेडी, तो है तो वो सिंपल बात कॉपी करेगा, इंक्रीज़ करेगा। देखिए इंक्रीज़ करा, संडे मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे जो भी है वो इंक्रीज़ कर लिया। तो जो चीज़ें पहले से उसके पास है रिकॉर्ड में उसको वो ऑटोमेटिक इंक्रीज़ कर लेगा, चाहे आप सीरीज़ में बताए या ना बताए। तो ये हो गया Autofill. I hope आपको Autofill समझ में आया होगा। इसके अलावा मैं आपको एक और चीज़ बताने वाला हूँ जिसका नाम है Auto Complete. कैसे? देखिए मान लीजिए इस सेल में आपने क्या क्या लिख दी है, इस सेल में आपने देखिए छिंदवाड़ा भोपाल जबलपुर इस प्रकार से लिख दी। अगर मैं उसी मतलब ये कॉलम कौन सा है सी, और सी कॉलम में हमने ऊपर से कुछ ना कुछ लिख डाले हैं, तो उस लिखी हुई चीज़ों को अगर हम सी लिखते हैं और इस प्रकार से देखिए, चलिए मैं अलग सेल में लिख के बताता हूँ। चलिए यहाँ पर दूसरी सीट में चलते हैं और दूसरी सीट में चलने के बाद हम ऑटो मतलब एक कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं हम दूसरा Excel में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हमने लिख दिए भोपाल और यहाँ लिख दिए जबलपुर, तीन सिटी का नाम लिख दिए। सी लिख रहे हैं हम नीचे तो ऑटोमेटिक आपको नीचे सजेशन आ रहा है। देखिए ये छिंदवाड़ा जो लिखे हैं वो छिंदवाड़ा ऑटोमेटिक आ गया। इसका मतलब बी वाले कॉलम में हमने अगर कोई टेक्स्ट लिख चुके हैं तो नीचे जब हम दोबारा उस चीज़ को लिखना चाहते हैं तो ऑटोमेटिक उसका पहला कैरेक्टर लिखेंगे तो सजेशन हमको आ जाएगा। इस कंडीशन मतलब इस चीज़ को बोलते हैं, इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं Auto Complete. क्या बोलते हैं इसे? Auto Complete. अब Auto Complete के लिए हम करेंगे क्या? Auto Complete के लिए यहाँ पे आपको देखना है, अगर आपको छिंदवाड़ा की जगह मतलब यहाँ पे आपको छिंदवाड़ा चाहिए तो आप सिंपल कीबोर्ड से एंटर की प्रेस करें तो छिंदवाड़ा आ गया। पर यदि सी लिखे हैं और छिंदवाड़ा नहीं चाहिए, मान लो आपको छिंदवाड़ा नहीं चाहिए और आपको लिखना है कुछ और, कुछ और लिखना से मतलब कहीं और का नाम लिखना है कि भाई इतना बस लिखना है, ये देखिए, या फिर आपको इतना बस लिखना है तो आप लिखते रहिए, कोई दिक्कत नहीं। पर यदि उसने जो सजेशन दिया है वो चाहिए आपको सीधे एंटर की प्रेस करना है। तो आपको समझ में आया, जैसे बी लिख रहा है भोपाल आ गया, जे लिख रहा है जबलपुर आ गया। तो इस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं Auto Complete. I hope आपको Auto Complete और एक और Autofill, ये दोनों समझ में आए होंगे।